मध्य प्रदेश के गृह, जेल और संसदीय कार्य मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा आज सतना पहुंचे, जहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान गृह मंत्री ने सांसद गणेश सिंह के निवास पर पहुंचकर उनकी दिवंगत माताश्री के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद पूर्व विधायक शंकरलाल तिवारी के निवास पहुंचे, जहां उनके अनुज के निधन पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि सतना में राम वन गमन को लेकर जो घटनाक्रम हुआ है उससे मैं वाकिफ हूँ। राम हमारे आराध्य हैं। राम वन पथ गमन की बात हमने प्रारंभ की थी। त्रुटि भ्रम और शीघ्रता वंश सिद्धा पहाड़ को लीज पर देने की कार्रवाई हुई। मैंने स्पष्ट किया है कि वह लीज पर नहीं दी जाएगी और मुख्यमंत्री भी इस मामले में स्पष्ट कर चुके हैं। आपको बता दें, इसके पहले गृह मंत्री मैहर पहुंचे, जहां उन्होंने मां शारदा देवी के दर्शन किए और अधिकारियों की बैठक लेकर कानून व्यवस्था को बेहतर करने के निर्देश दिए।
आज आपका अल्प प्रवास था जिले का, मैहर माता शारदा के दर्शन भी किए और जिले के पुलिस अधिकारियों को सुरक्षा।
मैं कभी भी आया हूं
जी
सतना, रीवा, ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने माई को माथा नहीं टेका।
जी,
मेरी पूरी कोशिश रहती है कि माँ का आशीर्वाद लूँ, आज भी लिया है। और पूछो।
माननीय मंत्री जी, जबलपुर में EOW ने छापा मारा है बिशप के यहाँ पे, बड़ी तादाद में धर्मांतरण संबंधी दस्तावेज मिले हैं। क्या लगता है इस पूरे मामले में क्या कार्रवाई होगी और किस तरह की जांच चल रही है?
हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी कल बोल चुके हैं कि इस तरह के संदिग्ध आचरण और इस तरह की संदिग्ध गतिविधियां, इनकी सघन जांच होनी चाहिए, निश्चित रूप से होगी।
माननीय मंत्री जी, एक क्या जा रही है, राम पे राजनीति है और सीधा पहाड़ को लेकर भाजपा पे प्रहार किया जा रहा है। इस पूरे मामले में ये कहा जा रहा है कि इसकी लीज निरस्त नहीं हुई है अभी और वहाँ पे राम पथ गमन का पूरी तरह से विकास होना चाहिए।
बहुत स्पष्ट रूप से जब पहले दिन ये विषय आया था तो मैंने सबसे पहले बोला था, राम हमारे आराध्य हैं, राम पथगमन की बात हमने प्रारंभ की है। किसी त्रुटिवश, भ्रमवश, शीघ्रतावश मान लो कोई कार्रवाई प्रारंभ हुई भी है, तब भी मैंने स्पष्ट किया था कि वो लीज पे नहीं दी जाएगी। मैं आज सतना में भी आया हूं तब भी कह रहा हूं, माननीय मुख्यमंत्री जी स्पष्ट कर चुके हैं, वो ट्वीट के द्वारा भी स्पष्ट कर चुके हैं और बोलकर भी स्पष्ट कर चुके हैं, और आज मैं पुनः कर रहा हूं।
कानून व्यवस्था पे आज आपने मैहर में बैठक ली है।